हाई एवरिवन वेलकम टू लेक्स प्रेप क्लाट 2025 एक दिसंबर को होने वाला है और ऐसे क्या सीक्रेट्स हैं जो आपको पता होना चाहिए अगर आप इस एक्जामिनेशन की त्यारी कर रहे हैं critical reasoning के उपर बच्चों को इतना जादा डर लगा रहता है लगता है कि यार हम इतने questions करेंगे 25 questions करेंगे हमारे 4 सही होते हैं 5 सही होते हैं 6 सही होते हैं और हम इस particular section में accuracy नहीं बना पा रहे हैं market में YouTube पे enough number of videos पड़े हुए हैं जहां पे एक critical reasoning का teacher दूसरे critical reasoning की teacher से बात से agree नहीं करता है और बच्चा confused रहता है कि क्या है right strategy right strategy after all critical reasoning के लिए तो मैं आपको कुछ ऐसी secrets बताने वाला हूँ जो ये coaching institutions वाले आपको नहीं बताएंगे क्योंकि अगर इन्होंने आपको बता दिये secrets तो basically इनका relevance खतम हो जाएगा देखिए सबसे पहली बात यह है कि मैं आपको proof के साथ दिखाऊंगा कि critical reasoning section पूरगा पूरा newspaper editorial से आता है अगर आपने कोई भी standard newspaper को diligently, religiously, per day basis पे करा है तो आप critical reasoning section को almost 90% accuracy के साथ solve कर सकते हैं मैं आपको यह भी बताऊंगा कि अगर आपने editorial की themes को proper किया है अपने concise notes बनाए है पिछले 6 महीने के editorial को एक-एक editorial को अगर आपने ढंक से पढ़ा है तो आप अपने CR section में almost almost 90% accuracy के साथ उसको फोड के आएंगे एक ही newspaper पढ़ना है अपने को दो newspaper नहीं पढ़ना है अपने को दुनिया भर के sources में भटकना नहीं है सिर्फ कोई एक standard newspaper आप ढंक से करिए उससे मिलती जुलती theme आपको दूसरे newspapers में भी दिखेगी पर आपको एक ही तरह का newspaper करना है ठीक है 80% आपका klat का paper जो है वो पिछले 6 महीने से होके आता है तो यह हमारे वीडियो का part 1 है इस particular series में klat uncoded series में हम आपको बहुत सारे videos देने वाले हैं जहां पर आपको klat का exactly nature समझ माझा जाएगा आपको यह पता चल जाएगा कि आप किस examination के against जा रहे हैं सो दोस्त अपने को बिल्कुल भी नहीं भूलना है कि यह channel हमारे लिए बहुत important है यहाँ पर ऐसी tips और secrets हम आपको देंगे जो आपके examination में बहुत help करने वाली है तो इस channel को please तुरंस subscribe कर लीजे वीडियो को अपने सबसे important दोस्त के साथ जरूर शेयर करिएगा जिसके साथ author के हिसाब से passage के हिसाब से true है या false है सही है या गलत यह आपको बताना रहता है एक question stendering या weakening argument पे भी होगा तो आपको author के arguments पे भी ध्यान से नजर रखनी है कि author कहां कहां divert हो रहा है कैसे कैसे points को रख रहा है और एक option रहेगा जहां पे आपको positive action पूछेगा right step पूछेग या flow of event पूछेगा यानि application based question होगा जबकि central theme central idea वाले questions critical reasoning में बहुत बहुत कम देखने को मिलते हैं कि bulk of that type of question is there in your reading comprehension but please remember that जब भी आप editorial को पढ़ रहे हो तो अपने दिमाग में इन 4 सवालों को जरूर रखें कि editorial को short में पढ़के आपको उसका inference अपनी भाशा में लिखना ह कि आपको उस passage से उस article से क्या समझ माया दूसरा आपको author के multiple arguments को point out करते हुए चलना है because वहां से direct questions भी frame होते हैं अगर आप editorial को पढ़के author के arguments को अभी identify कर ले रहे हैं without questions तो with questions definitely you will be able to solve bulk of the questions मैंने आपको पहले भी बताया था कि मैं आपके सामने proof रखूंगा बिना proof कि मैं आ at 2021 का paper तो online available है तुम जाके google पे download कर सकते हो उसके बाद तुम critical reasoning के section को खोल के अपने सामने बैठे हो और इस पूरे वीडियो को देखना उसके बाद तुम CR section को solve करना मैं तुम्हारे सामने directly heading के साथ newspaper articles रखने वाला हूँ और तुमको महीना भी बताऊंगा कि कि किस मन्त से वो article आया है जहां पर यह myth burst हो जाए कि क्या 12 महीने का हमें newspaper पढ़ना है कि सिर्फ 6 महीने का अगबार पढ़ने से हमारा काम हो जाएगा because हमारे पूरे वीडियो का strategy ही यही है कि फचले 5 महीने में अगले 5 महीने में अपनी strategy को कैसे करें कि हम इस paper को forward के आए और असानी से NL में अपनी जगा पाएं तो critical reasoning में जो पहला passage आया था क्ला 2021 में वहां पर था COVID-19 और उसका mental health पे क्या impact है इंडियन एक्सप्रेस का यह article है और मार्स 2021 से यह mental health stigma ग्लोबल स्काउट से directly word to word copy paste हो क्या आया उसके बाद 5 basic basic सवाल पूछे थे अगर आपने यह editorial पढ़ रखा है तो आप यकीन मानिए passage को बिना पढ़े भी questions directly solve कर लेंगे इतना basic understanding का passage था उसके बाद दूसरा passage जो आया यह थोड़ा सा हट के आया यह लाल बहाद उस शास्त्री के character के उपर उनकी story के उपर एक छोटा सा excerpt दिया था Pax Indica novel से हमने हमारे students को Pax Indica भाई शशी थरूर बहुत बार बोला है और Pax Indica एक ऐसी किताब है जिसमें vocabulary भी अच्छी है सब कुछ अच्छा है इंडिया की history के बारे में तो अगर आप novels पढ़ रहे हैं और अगर आप fictional novels पढ़ रहे हैं तो याद रिखेगा इस paper में थोड़ा सा दिक्कत आपको CR section में हो सकती है because CR section is based on politics, history, editorials, what is going on around the world and all of that आपके सामने मैंने passage भी निकाला हुआ है जहां पर ही वो line आप highlighted देख सकते हैं और आप internet पर देख सकते हैं कि Pax Indica से भी वो line directly उठके आ गई है next passage अगर आप देखिए तो वो आया है January 2021 से और January 2021 तो मैंने आपको बताया नहीं यहां पर कि CLAT 2021 जो हुआ था वो July में हुआ था और यहां पर आप देख रहे हैं कि January 2021 से passage on pandemic and idea to revamp school education directly उठके आ गया है directly Indian Express का यह passage उठके आया है word to word copied है उसके बाद next passage आप देखिए de-risking climate change यह again December 2020 का है यानि almost six months before the CLAT was conducted वहां का editorial आया है source again Indian Express है that Asia is at the front line of climate change this was the passage if you look into the next passage तो उसको बताने के पहले मैं आपको बता दो देखिए क्लाइट में कुछ questions होते हैं जो हमें प्राइमें फिसाई देख के बड़े difficult लगेंगे अब यह जासा statement है इसमें तीन statement दिया हुआ है कि इन में से कौन सा statement सही है और वह climate change related passage है ठीक है अब देखिए अगर आप पैसिशन को देखते से डर जाईएगा तो होता ना कि आपका मोराल जो है वो गडबड होगा लेकिन आप statement को पढ़िए देखिए statement 1 कहता है कि impact of increasing heat is more on the ones who are economically poor and engaged in outdoor employment गर्मी उनको ज्यादा लगेगी जो बाहर काम कर रहे हैं और जिनके पास पैसा नहीं है भाई heat stress से बचने के लिए AC चलाने के लिए अपके पास पैसा चाहिए क्यों कि बिल्कुल सही समझ में आती है इसमें क्या गलत है statement 3 को अगर आप पगड़के चलिए तो बोल रहा है कि localized understanding of climate risk is essential to mitigate the risk अगर हमें climate के risk के बारे में local level पे पता है कि उडिसा के coast में cyclone आएगा तो cyclone के preparation पहले से करके रखो उससे होने वाला risk बचा सकते हो तो इस statement में भी प्र difficult हो सकता है ऐसा कुछ भी नहीं है क्लाट में बहुत basic paper एकलाट बहुत basic flow of information से आप इस examination को crack कर सकते हैं उसके बाद last passage अगर आप देखें तो last के दो pathogen में बताओं लेकि हर साल periodic labor force survey आता ही आता है यह January 2021 में भी यह passage आये था Indian Express में और March 29 2021 को directly information भी है इंडिया में jobless growth होती दिखाई दे रही थी pandemic ने इंडिया के unemployment के crisis को reveal कर दिया तो pandemic और उसके impact क्या था employment पे वह पैसे था और बहुत basic basic सवाल थे लेकिन अगेन मैं आपको बोल रहा हूं इस examination में the real skill और the real advantage that you can make is ना कि आप time के पहले गर लो तो अगर माल लिए 30 questions का अपने को CR आता था उस time पे और अगर आपन 20 minute में कर पा रहे हैं और 20 minute में यह question यह segment करके 26 27 marks निकाल ले रहे हैं तो अपनी all India rank 500 के अंदर आने से अपने को कोई रोक नहीं सकता है boss समझ रहे हैं तो यह देखिए आगेर आपको last में बता दूँ एक times of India से उठाके January 2021 का passage पूछा जहां पे था कि इंडिया ने pandemic को दुनिया के comparison में बहतर तरीके से manage कैस में यूस-उक का example था तो वो आर्टिकल है फेसे ट वर्ल्ट इंडिया सब्सक्राइब कर लिजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे जहां पर मुल्टिपल पार्ट में आपको क्लाट की कुछ ऐसी डिकोड़ेट सीक्रेट्स बताएंगे सोर्स के साथ प्रूफ के साथ जो आपके दिमाग को एक दम बॉगल कर देगा और आप सोचोगे कि यार ये एक्जामिनेशन इतना डिफिकल्ट नहीं है इसका इतना हुआ बना रखा है मार्केट में तो ये बेसिक टिप्स जो आपके सामने स्क्रीन पे लिखी हूँ है इसका स्क्रीन शॉट ले लिजे जब भी आप एडिटोरियल को पढ़िए तो आप उससे ये चारपा चीज बहुत बड़ा होता है विकॉस जो हमारे पास निउस्पेपर में एडिटोरियल जाते है ना वह एडिटोरियल सारे के सारे अपने को नहीं पढ़ने रहते और उनमें भी कुछ इंफर्मेशन ऐसी होती है जो कर हमें हाइलाइट मिल जाए तो हमारा काम असान हो जाते है अगर आपने एडिटोरियल पढ़ा है और आपने उससे शॉर्ट नोट्स बताए हैं तो हम आपको आपकी शॉर्ट नोट्स को फोटिग्राफ देखके रिव्यू करते हैं बताते हैं कि बेटा यह मेजर पॉइंट है जो तुमने मिस कर दिया से इडिटोरियल से यह सारी च सकता है तो क्यों हम अवाइट करेंगे न्यूस्पेपर को अब आप इंडियन एक्स्प्रेस का यहां पर सोर्स देख रहे हैं 2020 के पेपर में टाइम ऑफ इंडिया भी पूछा और इंडिया टुडेश जैसे पेपर भी पूछे दा वायर भी जैसे पेपर पूछे लेकिन य रही सारी थीम्स जो इंडियन एक्स्प्रेस में 2021 में पूछी गई है सिमिलर थीम्स पर डेफिनिट सी बात है कि दा हिंदू जैसे पेपर ने भी आर्टिकल्स कवर कियें तो एनी वे यहां पर यहां पर आपको टिप्स सीक्रेट्स रिवील हो रही है यह आपको कोई नहीं बताने बाला क्योंकि अगर यह सीक्रेट्स आपके पास लग गई तो सारी मार्केट फ्लॉप हो जाएगी सबका धंदा बंद हो जाएगा क्योंकि फिर बच्चा कहेगा यार हमें तो basic mentorship चाहिए हमें classes नहीं चाहिए हम newspaper खुझ से पढ़ लेंगे हमारे notes को देखके review करो तो मैंने जो कहा वो सही है कि नहीं है यह आप figure out करेंगे कैसे करेंगे आप CLAT 2021 का paper internet से download करिये उसके critical reasoning के sections को पढ़िये और आप देखिये कि यह जो themes मैंने आपको बताई है क्या इनी themes related passages थे कि नहीं थे अगर इन themes related passages थे तो मेरे channel पर वापस आईएगा और part 2 इस video का जरूर द दिले यह वे कि रहुंथ दिले र मेरे नहीं हुंदाइगा जो जरूर खीसों देड़